नमस्कार, मैं हूं Manmohan_Bhatt. आज हम एक ऐसे नेताजी की बात करेंगे जो दूसरों को नसीहत देने के लिए जाने जाते हैं, लेकिन नेताजी खुद पर उन नसीहतों का इस्तेमाल नहीं करते हैं। नेताजी वास्तव में उत्तराखंड के बाहर के प्रदेश के रहने वाले हैं, लेकिन उत्तराखंड से गहरा नाता जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। मैं बात कर रहा हूं अरविंद केजरीवाल साहब की, जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं और उत्तराखंड में आम आदमी पार्टी को स्थापित करने की कोशिशों में जुटे हुए हैं। पार्टी की ये कोशिश कामयाब हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, ये तो मार्च के बाद ही पता चलेगा। लेकिन अरविंद केजरीवाल साहब ने उत्तराखंड के कई नेताओं को, अधिकारियों को संकट में डाल दिया है। मैं पूरी बात आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मेरा आपसे आग्रह, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अरविंद केजरीवाल एक ऐसे नेता जिनको माना जाता है कि वो बाकियों के मुकाबले थोड़े से ज्यादा डिसिप्लिन्ड हैं, लेकिन केजरीवाल साहब भी कई बार लापरवाही कर देते हैं। लापरवाही ऐसी जिससे कई लोगों की जान आफत में पड़ सकती है। अरविंद केजरीवाल साहब भी उत्तराखंड में बड़ी-बड़ी रैलियों को संबोधित करने की तैयारी कर रहे थे। अरविंद केजरीवाल की एक रैली देहरादून में प्रस्तावित थी। इसके लिए आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने पूरी मेहनत की। उत्तराखंड के अलग-अलग हिस्सों से देहरादून की रैली को सफल बनाने के लिए कार्यकर्ता पहुंचे थे। कई महत्वपूर्ण नेताओं को, पदाधिकारियों को और पीआर एजेंसीज को इस रैली को सफल बनाने की जिम्मेदारी दी गई थी। रैली सफल हो गई, अरविंद केजरीवाल साहब खुश हो गए। उन्होंने कई तरीके की घोषणाएं करी, जैसा कि वो करते ही हैं। जब वो उत्तराखंड आते हैं तो कोई एक नया वायदा उत्तराखंड की जनता से करके जाते हैं। जनता उनके वायदों पर कितना भरोसा करेगी ये तो मार्च में ही पता चलेगा, लेकिन इस बार जब अरविंद केजरीवाल देहरादून आए तो कई लोगों को संकट में डाल गए। वास्तव में देहरादून से वापस दिल्ली पहुंचने के बाद अरविंद केजरीवाल ने एक ट्वीट किया। उस ट्वीट में उन्होंने खुलासा किया कि वो Covid Positive हो गए हैं और उन्होंने अपने आप को आइसोलेट कर लिया है। अब उनका इलाज चल रहा है घर पर ही। लेकिन यहां पर बात सिर्फ अरविंद केजरीवाल की ही नहीं थी, क्योंकि वो रैली को संबोधित करने के लिए आए थे। क्योंकि अरविंद केजरीवाल दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, इसलिए सुरक्षा का एक काफिला भी उनके साथ रहा होगा, अधिकारियों की एक पूरी टीम उनके साथ संपर्क में रही होगी। अधिकारियों के साथ-साथ आम आदमी पार्टी के कई कार्यकर्ताओं और नेताओं से उनकी लगातार मुलाकात होती रही।
मंच पर भी अरविंद केजरीवाल के साथ कई नेता सीधे संपर्क में थे। जब अरविंद केजरीवाल भाषण दे रहे थे तभी उनके खांसने की प्रक्रिया शुरू हो गई थी और सबको थोड़ा-थोड़ा संदेह होने लगा था। लेकिन चूंकि मौसम सर्दी का है और अरविंद केजरीवाल की खांसी थोड़ी सी जानी पहचानी है, इसलिए लोगों ने इस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। लेकिन जब अरविंद केजरीवाल वापस दिल्ली पहुंचे, उन्होंने अपना टेस्ट कराया तो पता चला वो कोरोना संक्रमित हो गए हैं। इस मुसीबत के समय में अरविंद केजरीवाल टेलीविजन चैनल्स पर लगातार दिखाई देते हैं। अपने संदेश में अरविंद केजरीवाल जनता को सावधान रहने की सलाह देते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन खुद को वो ये सलाह नहीं दे पाए। अब यहां पर अरविंद केजरीवाल आम आदमी पार्टी के आला पदाधिकारियों से, उत्तराखंड इकाई से भी ये सवाल तो पूछा ही जाना चाहिए, जब अरविंद केजरीवाल में कोविड के लक्षण दिखाई दे रहे थे तो आखिर उन्होंने रैली में आने की जहमत क्यों उठाई? ये सलाह अरविंद केजरीवाल ने खुद अपने ऊपर लागू क्यों नहीं की? ये सवाल इन बड़े नेताओं से पूछा जाना चाहिए कि जब ये पूरी दिल्ली को लॉकडाउन कर रहे थे इस आशंका से कि समस्या बढ़ सकती है, जब इन नेताओं ने स्कूल कॉलेजों को, सिनेमा हॉल को, मॉल्स, मल्टीप्लेक्सेस को बंद किया, तो आखिर अपने ऊपर इन्होंने क्यों जिम्मेदारी नहीं समझी और क्यों नियम कायदों का पालन नहीं किया? अब इन नेताओं से यह सवाल तो पूछा ही जाना चाहिए कि अगर इनकी लापरवाही से किसी की जान पर बन आई तो उसका जिम्मेदार कौन होगा, उसको किस तरीके से देखा जाएगा और अरविंद केजरीवाल साहब पर क्या एक्शन लिया जाना चाहिए। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि दिल्ली में जिस तरीके की सख्ती पिछले दो वर्षों में बरती गई, वो निश्चित रूप से अरविंद केजरीवाल ने अपने लिए तो नहीं ही बरती थी, जनता की जान बचाने के लिए बरती थी। कई लोग जो लापरवाही करते हुए दिखाई दे रहे थे उनके चालान काटे जा रहे थे, जोरदार तरीके से चालान हो रहा था और अगर कोई आदमी अपनी गाड़ी में भी जा रहा था और उसने मास्क नहीं पहना हुआ था तो भी चालान किए जा रहे थे। हालांकि दिल्ली पुलिस अरविंद केजरीवाल के सीधा नियंत्रण में नहीं आती, लेकिन फिर भी जो दिल्ली में सख्ती बरती गई उसमें अरविंद केजरीवाल का महत्वपूर्ण योगदान रहा है और दिल्ली में सुधारने में भी उनका योगदान है, हम इस बात को भी मानते हैं। लेकिन आखिर उत्तराखंड में आकर इतनी घनघोर लापरवाही करने के बाद अगर कोई संक्रमित हो जाता है और किसी की जान पर बन आती है तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? वास्तव में तमाम लोगों को नेताओं से यह सवाल पूछे जाने चाहिए कि जब आप लॉकडाउन की बात कर रहे हैं तो इतनी भारी भीड़ अपनी चुनावी जनसभाओं में क्यों जुटा रहे हैं? उत्तराखंड में कोविड संक्रमण ना फैले इसके लिए रात्रि में लॉकडाउन लगाया हुआ है, वो सिर्फ नाम का है, क्योंकि जनता नेताओं की भीड़ में खूब नजर आ रही है, चाहे वो प्रधानमंत्री की रैली हो, चाहे वो राहुल गांधी की रैली हो और चाहे वो अरविंद केजरीवाल की रैली हो।
प्रधानमंत्री और राहुल गांधी तो शायद अपना टेस्ट कराने के बाद देहरादून पहुंचे थे, लेकिन अरविंद केजरीवाल ने कई लोगों को संकट में डाल दिया है। अरविंद केजरीवाल से कई लोग अब सवाल निश्चित रूप से पूछ रहे होंगे और इसका जवाब आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल को भी देना चाहिए। अब देखना यह है कि अरविंद केजरीवाल के बाद उत्तराखंड के कई नेताओं ने अपने आप को आइसोलेट तो कर लिया है, लेकिन वास्तविकता क्या है इसका पता भी कुछ दिनों में चलेगा। हम ये कामना करते हैं कि जो भी लोग अरविंद केजरीवाल के संपर्क में आए हों वो पूरी तरीके से स्वस्थ रहें और अपने चुनाव प्रक्रिया को, अपने प्रचार अभियान को वो जारी रखें, लेकिन जनता के भविष्य के साथ या जनता के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ ना करें। साथियों, आज की इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए। अगले रिपोर्ट में आपसे एक बार फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।